नमस्कार, मैं dr shradha vasisht आपका हमारे यूट्यूब चैनल sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं आप ही के सवालों की और उनके जवाबों की, लेकिन सबसे पहले हम आपसे विनती करना चाहेंगे कि हमारी हौसला अफजाई के लिए आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल sabkishiksha को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं आज के पहले सवाल की। ज़्यादातर माँ-बाप जिनके बच्चे EWS और DG category में आते हैं, वे ज़्यादातर जानने की कोशिश करते हैं कि वह कौन से कागजात होंगे जिनकी उन्हें ज़रूरत पड़ेगी बच्चों के दाखिले के समय। तो हम बताना चाहेंगे कि अगर आपके बच्चे EWS category में आते हैं तो आपको आय से संबंधित सर्टिफिकेट स्कूल में जमा करवाना पड़ेगा जो कि दिल्ली सरकार द्वारा जारी किया गया होगा, या फिर आप बीपीएल कार्ड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर I card का भी इस्तेमाल किया जा सकता है बच्चों के दाखिले के समय, या फिर फूड सिक्योरिटी कार्ड जिसे हम पीआर कार्ड कहते हैं उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है बच्चों के दाखिले के समय। इन चारों में से आपको केवल एक, एक डॉक्यूमेंट की या एक कागजात की ही आवश्यकता पड़ेगी बच्चों के दाखिले के समय। अगर आपके बच्चे DG category में आते हैं तो हम इन, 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 इन कागजात की आवश्यकता पड़ेगी। अगर आपके बच्चे एससी, एसटी या ओबीसी कैटेगरी में आते हैं, हम आपको जानकारी देना चाहेंगे कि ओबीसी कैटेगरी में क्रीमी लेयर शामिल नहीं की जाती। अगर आपके बच्चे एससी, एसटी या ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो वह सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा जो कि राजस्व अधिकारी द्वारा जारी किया गया होगा। अगर आपके बच्चे चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स या जिसे कहते हैं हम कि किसी डिसेबिलिटी से ग्रसित है तो सरकारी अस्पताल का सर्टिफिकेट आपको दाखिले के समय देना होगा। अगर बच्चे ऑर्फन और ट्रांसजेंडर में हैं तो वह उसके ज़रूरी कागजात जो होंगे वह देने होंगे, और अगर चिल्ड्रन लिविंग विद और अफेक्टेड बाय एचआईवी हैं तो भी ज़रूरी कागजात आपको दाखिले के समय देने होंगे। अब दूसरा सवाल है, बहुत से माता-पिता जो बाकी लोगों से पूछते हैं या जानने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास बीपीएल या फिर आय या फिर पीआर कार्ड तो है, तब क्या ज़रूरी है कि हम जब अपने बच्चे का EWS category में दाखिला करवाएंगे हमें तब क्या आय से संबंधित सर्टिफिकेट बनाने की ज़रूरत है? तो हम आपको बताएंगे नहीं, आपको सिर्फ इनमें से एक ही कागजात की ज़रूरत है। आज का तीसरा सवाल कि हमारे पास बीपीएल कार्ड तो है लेकिन अभी उस पर बच्चे का नाम नहीं चढ़ा है, तो क्या हम EWS category के तहत एडमिशन के लिए हम अप्लाई कर सकते हैं? तो हम बोलेंगे हाँ, आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जल्द ही आप बच्चे का नाम उस पर ज़रूर चढ़वा लें। अब हमारे पास चौथा आज का सवाल कि हमारे पास पीआर कार्ड तो है लेकिन उस पर किस दिन से वह जारी किया गया, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं डेट ऑफ इशू, नहीं है, तो क्या हम ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू कर दें? तो हम आपको बोलेंगे कि आप ऐसी गलती मत करिएगा। आप पहले आपके पीआर कार्ड से संबंधित काम को पूरा करें, उसके बाद ही आप ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू करें। यानी कि किस तारीख से वह शुरू हो रहा है, यानी डेट ऑफ इशू, उस पर होना मैंडेटरी है, उस पर होना ज़रूरी है। आज का पांचवा सवाल कि हमारे पास कास्ट सर्टिफिकेट तो है, बहुत से माता पिता जो ये सवाल इस परेशानी को जूझते हैं, इस परेशानी से कि हमारे पास कास्ट से संबंधित सर्टिफिकेट तो है लेकिन उस पर हमारे बच्चे का नाम नहीं है, तो क्या हम बच्चे के दाखिले के लिए हम डीजी कैटेगरी के तहत अप्लाई कर सकते हैं? तो हम बोलेंगे जी हाँ, अगर आपके पास कास्ट से संबंधित सर्टिफिकेट है, एससी सर्टिफिकेट, एसटी सर्टिफिकेट या ओबीसी सर्टिफिकेट आपके पास है और वह दिल्ली के राजस्व विभाग यानी जिसे हम कहते हैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट द्वारा जारी है, तो आप बच्चे के एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आज का छठा सवाल कि मेरे पास जो कास्ट सर्टिफिकेट है वह किसी दूसरे राज्य द्वारा जारी किया गया है, तो क्या हम डीजी कैटेगरी के तहत अप्लाई कर सकते हैं? तो हम बोलेंगे नहीं। दिल्ली में जब आप एडमिशन के लिए आप अप्लाई करेंगे तो जो सर्टिफिकेट होगा वो दिल्ली सरकार द्वारा जारी होना चाहिए। इसलिए अगर आप डीजी कैटेगरी के तहत अप्लाई करना चाहते हैं और आपका जो जाति यानी कास्ट से संबंधित जो कागजात हैं वह किसी अन्य राज्य के द्वारा जारी किए गए हैं तो वह एडमिशन के लिए आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। आज का सातवां सवाल कि हमारा जो आय से संबंधित सर्टिफिकेट है उसकी जिसे कहते हैं वैलिडिटी वह तो खत्म हो गई है, यानी कि उसकी आखिरी तिथि निकल चुकी है, तो अब क्या हम आगे अप्लाई कर सकते हैं? तो हम आपको बताना चाहेंगे जो वैलिडिटी होती है वह कार्ड के ऊपर आपके जो इनकम, आपका जो सर्टिफिकेट होगा उसके ऊपर लिखी होती है। अगर वह एक्सपायर हो गया यानी उसकी आखिरी तिथि निकल गई है तो आप फिर से राजस्व विभाग जाकर, जिसे हम रेवेन्यू डिपार्टमेंट कहते हैं, वहां जाके नए सर्टिफिकेट के लिए आप जारी करने के लिए आप अपना आवेदन दे दें। और जब आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करेंगे तो उसमें अप्लाइड फॉर एक ऑप्शन आएगा, उसका इस्तेमाल कर आप फॉर्म भरें और रिसीप्ट नंबर और एप्लीकेशन नंबर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आज का आठवां प्रश्न कि हमारा जो इनकम सर्टिफिकेट है या जो हमारा कास्ट यानी जाति का सर्टिफिकेट है वो भी इशू नहीं हुआ है, वह अभी उस पर काम चल रहा है, हमने उसके लिए अप्लाई तो कर दिया लेकिन अभी हमारा तक उसका काम पूरा हुआ नहीं है, तो क्या हम अप्लाई कर सकते हैं बच्चों के लिए ऑनलाइन एडमिशन के लिए? तो हम कहेंगे जी हाँ, अगर आपने उनका आवेदन दे दिया है लेकिन अभी वो जारी होकर आपके हाथ में नहीं आया, आप अप्लाई कर सकते हैं, आपके पास रिसीप्ट नंबर आ जाएगा, वह आप भर सकते हैं जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। आज का नौवां सवाल कि हमारे पास हमारे बच्चे के जन्म के प्रमाण पत्र के हमारे पास तारीख के लिए बच्चे का हमें जो स्कूल में देना होता है, हमारे पास हमारे बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र नहीं है, तो हम बच्चे के एडमिशन के लिए कैसे अप्लाई करें? तो हम आपको बताना चाहेंगे कि माता पिता द्वारा दिया गया लिखित घोषणा पत्र बच्चों के एडमिशन यानी बच्चों के दाखिले के समय बिल्कुल बाकी सर्टिफिकेट्स की तरह ही माना जाता है, इसीलिए आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और आज का आखिरी सवाल और आज का दसवां सवाल जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जब हमारा आय का सर्टिफिकेट बनाया गया तो उसमें जो हमारी आय लिखी गई वो एक लाख से थोड़ी सी गलत लिख दी गई, जो कि गलत है। हमारी आय तो कम है लेकिन सर्टिफिकेट जिसने बनाया उसने एक लाख से ऊपर गलती से आय लिख दी। और या फिर जो हमारा जो बच्चे का जन्म का प्रमाण पत्र है उस पे कुछ गलत जानकारी भर दी गई, तो बताइए हम क्या करें। तो हम आपको बताना चाहेंगे कि आप ऑनलाइन फॉर्म भरने से पहले यह सब जो आप जो गलतियां हैं फॉर्म पे या आपके सर्टिफिकेट पे वह ठीक करवाएं और उसके बाद ही आप ऑनलाइन फॉर्म भरें। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारे हमने जो आपके दस प्रश्न लिए थे उनके जवाब हमने आपको बताए हैं, आपको ये अच्छे लगे होंगे। हम जल्द ही आपके लिए और आपकी सवाल लेके आएंगे और उनके जवाब लेके आएंगे। तब तक मुझे dr shradha vasisht को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।